इस घटना का विवरण वेस्टर्न कमांड के army officer mister farrel ने स्वयं साप्ताहिक हिंदुस्तान नाम की साप्ताहिक हिंदी पत्रिका में 17 मई उन्नीस सौ उनसठ में दिया था। यह घटना 1942 की है, जब कुमाऊं के राजा ने वेस्टर्न कमांड के army officer mister farrel को पहाड़ों में एक पिकनिक ट्रिप के लिए आमंत्रित किया। मिस्टर farrel को इस ट्रिप में इनवाइट करने का एक विशेष कारण था। मिस्टर farrel ब्रिटिश होते हुए भी भारतीय आध्यात्म, दर्शन और संस्कृति में बहुत अधिक रुचि रखते थे। उन्हें कई मौक़ों पर भारतीय योगियों के चमत्कार देखने को मिले थे और इन्हीं सब के प्रभाव से मिस्टर farrel ब्रिटिश होते हुए भी शाकाहारी हो गए थे। और यही कारण था कि उन्होंने इस आमंत्रण को सहर्ष स्वीकार किया। उन्हें उम्मीद थी कि हिमालय की पहाड़ियों में उन्हें कुछ संत और योगियों के दर्शन होंगे, जो उन्हें आध्यात्मिक साधना की दिशा में आगे बढ़ने में मदद करेंगे। मिस्टर farrel कुमाऊं के राजा और रानी और उनके कुछ सैनिक नैनीताल के समीप एक पहाड़ी पर पहुँचे, जो बहुत अधिक सुंदर थी, इसलिए उन्होंने उस रात वहीं पर अपना कैंप लगाने का निश्चय किया। इस तरह से दर्जनों टेंट कुछ ही देर में उस शांत जगह पर लग गए और वह जगह पूरी तरह से लोगों के हलचल से गुंजायमान हो गई। देर रात तक वे लोग चहलकदमी करते रहे और बातचीत करते रहे। उसके बाद सारे लोग अपने अपने टेंट में थक हार कर सोने चले गए और तुरंत ही गहरी नींद ने उन्हें अपने आगोश में ले लिया। पहले प्रहर की नींद मुश्किल से ही खत्म हुई होगी, जब मिस्टर farrel को लगा कि कोई उनके टेंट के आसपास घूम रहा है। वे उठे और उन्होंने उन्होंने एक आवाज़ को साफ साफ यह कहते हुए सुना, हमें इस जगह की ज़रूरत है जहाँ पर तुमने अपना टेंट लगाया है। इस जगह को खाली कर दो। अगर तुम्हें यह बात समझ नहीं आ रही है तो तुम्हें उत्तर पश्चिम की पहाड़ियाँ जो तुम्हारे समक्ष ही हैं उन पर आना चाहिए। मैं तुम्हें सारी बातें समझा दूंगा। इस पर मिस्टर farrel ने कहा, लेकिन आप हैं कौन? और यह कहते हुए मिस्टर farrel अपने बेड से उठे और अपनी टॉर्च जलाई, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। वह अपने टेंट से बाहर आए और वहाँ भी कोई दिखाई नहीं दे रहा था और ना ही उन्हें किसी के कदमों की आवाज़ सुनाई दी। कुछ क्षण डर महसूस होने के बाद में वे सामान्य हो गए और अपने बिस्तर पर सोने के लिए वापस चले गए। उनकी घड़ी में कुछ साढ़े तीन बजे होंगे। बहुत अधिक प्रयास करने के बाद भी मिस्टर farrel को नींद नहीं आ रही थी। वह बहुत अधिक प्रयास करके अपनी आंखों को बंद नहीं रख पा रहे थे। तभी उन्हें फिर से अपने टेंट के आसपास किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। उन्होंने अपने बेड पर लेटे हुए भी अपने आंखें खोली और किसी की परछाई को अपने सामने खड़ा पाया। उन्होंने फिर वही सवाल पूछा, आप कौन हैं? और जैसे ही मिस्टर farrel ने अपने टॉर्च की लाइट जलाई, वह परछाई फिर से गायब हो गई। मिस्टर farrel का शरीर डर से कांपने लगा। ये वही मिस्टर farrel थे जिन्होंने सैकड़ों युद्धों में खून खराबा देखा था, फिर भी वह कभी डरे नहीं थे। वह किसी अनजान परछाई के डर से कांपने लगे थे। वे अपने बिस्तर में ही आंख बंद करके लेटे रहे, लेकिन उन्हें सुबह तक कुछ भी सुनाई नहीं दिया।
लेकिन एक अजीब सा खिंचाव उस उत्तर पश्चिम की पहाड़ी की ओर उन्हें खींच रहा था, जिसका ज़िक्र उस आवाज़ ने किया था। उन्होंने अपने कपड़े पहने, जूते पहने और चुपचाप अपने कैंप से बाहर आ गए और उसी पहाड़ी की ओर चल दिए। घटना farrel ने स्वयं लिखा है, जिस जगह पर उस आवाज़ ने मुझे पहुँचने को कहा था, वहाँ तक पहुँचने का रास्ता बहुत अधिक कठिन, सकरा और ख़तरनाक था। मैं खुद से उस पहाड़ी पर चढ़ने में असमर्थ था, लेकिन मैं लगातार यह महसूस कर रहा था कि मुझे उस पहाड़ी पर चढ़ने के लिए कोई रास्ता दिखा रहा है और मुझे ऊर्जा दे रहा है। कुछ साढ़े तीन घंटे की कड़ी मेहनत के बाद मैं उस पहाड़ी पर चढ़ने में कामयाब रहा। बहुत अधिक सांसों के चलने के कारण मैं और आगे बढ़ने में असमर्थ महसूस कर रहा था, इसलिए मैं एक चौकोर पत्थर पर बैठ गया ताकि मैं कुछ देर आराम कर सकूँ। कुछ दो मिनट ही बीते होंगे तभी मुझे फिर से वही आवाज़ सुनाई दी और उसने कहा, मिस्टर farrel, आप अब अपने जूते पहन लीजिए और धीरे से इस पहाड़ी पर चढ़ना शुरू कीजिए और मुझ तक पहुंचिए। इन शब्दों के कान में पड़ते ही मैंने आसपास देखा और मुझे एक संत दिखाई दिए, जिनकी काया तो बहुत ही कमज़ोर दिख रही थी, पर एक अलग ही आकर्षण और चमक उनके अंदर से बाहर आ रहा था। वह मेरे सामने खड़े थे। मैंने सोचा, मैंने ना इन्हें कभी देखा है, ना इनसे मिला हूँ, तो फिर इन्हें मेरा नाम कैसे पता है? और मैंने उनसे पूछा, आपको मेरा नाम कैसे पता है? वे यहाँ पर खड़े थे, फिर उनकी परछाई मेरे टेंट तक कैसे पहुँच सकती थी? और टेंट में ना ही कोई रेडियो, ना ही कोई माइक्रोफोन मौजूद था, तो फिर उनकी आवाज़ मुझ तक कैसे पहुँची? इस तरह के कुछ प्रश्न मेरे दिमाग में उठे और इन प्रश्नों को रोकते हुए उन साधु महाराज ने मुझसे कहा, जो भी तुमने देखा और सुना वह किसी सामान्य दिमाग की समझ से बाहर है। यह सब समझने के लिए एक व्यक्ति को एक लंबी साधना और योग की क्रिया करनी होती है। सांसारिक सुखों को छोड़ना होता है, इंद्रियों के आकर्षण से मुक्त होना पड़ता है और एक विशेष कारण के लिए मैंने यहाँ तुम्हें बुलाया है। मिस्टर farrel यह नहीं समझ पा रहे थे कि यह साधु जैसा व्यक्ति एक इंसान ही है या ईश्वर तुल्य कोई काया। मिस्टर farrel जो भी सोच रहे थे वह उस संत द्वारा लगातार पढ़ा जा रहा था, जैसे मिस्टर farrel की सोच कोई खुली किताब हो। मिस्टर farrel पत्थर से नीचे उतरे और कुछ ही समय में उस स्थान के समीप पहुँच गए जहाँ वह संत बैठे हुए थे। वे संत जहाँ बैठे थे उस पहाड़ी की खोह इतनी छोटी थी कि केवल एक व्यक्ति ही वहाँ आराम कर सकता था। वहाँ जलती हुई धुनी के अलावा और कुछ भी नहीं था। मिस्टर farrel आगे लिखते हैं, उन संत ने मेरी पीठ पर अपना हाथ रखा। उनके हाथ बहुत ही कमज़ोर दिखाई देते थे और मैं आश्चर्यचकित हो गया, वह विद्युत के समान शक्ति एक कमज़ोर शरीर में कैसे मौजूद हो सकती है। मेरा शरीर जो कि दर्द में टूट रहा था, अब ऐसा लगने लगा जैसे कि यह फूल के समान हल्का है। उनके प्रति आदर दिखाने के लिए मैं अपने घुटनों पर बैठ गया और उनके पैर छुए। मैंने बहुत से साधु देखे थे, लेकिन मैं हमेशा सोचता था कि साधु और संत जिन्होंने भारतीय दर्शन और संस्कृति को बढ़ावा दिया, यह वह नहीं है जो सड़कों पर घूमते हैं, लोगों के सामने अपना चमत्कार दिखाते हैं।
बल्कि वे लोग हैं जो सब लोगों से अलग थलग रहकर एकांत में वास करते हैं। इन संत का शरीर मात्र 40 से 45 किलो का ही रहा होगा, लेकिन उनके शरीर की शक्ति ऐसी थी मानो हज़ार बम एक साथ फट रहे हों। उनका ज्ञान ऐसा था जैसे हज़ारों पुस्तकालय उनके दिमाग में समाये हों। इन साधु ने मुझे बताना जारी रखा, जहाँ तुमने अपना टेंट लगाया है, वहाँ मैंने एक युवा को आने के लिए प्रेरित किया है। पिछले जन्म में वह मेरा शिष्य था, उसकी साधना आधी ही हुई थी। अब मुझे उसे आगे के लिए मार्गदर्शन देना है ताकि वह अपनी साधना जारी रख सके और विश्व के कल्याण में मदद कर सके। लेकिन उसकी पिछले जन्म की स्मृतियाँ धूमिल हो चुकी हैं। इस जन्म के परिवार और वातावरण उसे उसकी साधना को पूरी करने से रोक रहे हैं और इसलिए वह अपनी साधना पूरी करने में असमर्थ है। मैंने अपनी दिमाग की शक्ति से प्रेरणा भेजकर उसे यहाँ आने के लिए प्रेरित किया है। अगर वह यहाँ आया और इस जगह को खोज पाने में असमर्थ रहा तो वह फिर से भ्रम में पड़ जाएगा और अपने घर वापस चला जाएगा। अगर यह होता है तो जो मैं चाहता हूँ वह पूरा नहीं हो पाएगा। इसलिए तुमने जहाँ टेंट लगाया है उस जगह को तुरंत खाली कर दो। इस पर मिस्टर farrel ने कहा, भगवान, क्या आप मुझे मेरे पिछले जन्म के बारे में कुछ बता सकते हैं? पर साधु ने कहा, बेटे, यह सिद्धियाँ किसी दिखावे के लिए नहीं हैं, यह किसी विशेष कारण के लिए आहरित की गई हैं और यह बेहतर होगा कि इसे उसी कारण के लिए इस्तेमाल किया जाए। हाँ, मैं तुम्हें यह कह सकता हूँ कि कि अगर तुम उस समय यहाँ मौजूद रहना चाहो जब वह युवा जिसे मैंने यहाँ बुलाया है वह आए, तो उसके पिछले जन्म का विवरण मैं तुम्हें दिखा सकता हूँ। अभी तुम जाओ, लोग तुम्हें ढूंढ रहे हैं और मैं भी थोड़ी जल्दी में हूँ। मिस्टर farrel अब टेंट की ओर वापस चले गए और लोग सच में उन्हें ढूंढ रहे थे। मिस्टर farrel ने यह घटना कुमाऊं के राजा को बताई और उन्होंने वह जगह छोड़कर अपना टेंट कुछ एक किलोमीटर दूर लगा लिया। उस दिन की शाम सचमुच एक युवा उस जगह की खोज करते हुए आया और अपने आप को हर तरह से संतुष्ट पाकर वह उस जगह पर बैठ गया जहाँ पर इसके पहले टेंट लगे हुए थे और मिस्टर farrel भी कुछ देर बाद वहाँ पहुँच गए। मिस्टर farrel की जागरूकता और भी बढ़ रही थी जैसे जैसे समय बीत रहा था। बाद में वे साधु भी वहाँ पहुँच गए। मिस्टर farrel और उस युवा व्यक्ति ने उन संत के पैर छुए और उनके आदेश के इंतजार में वहाँ बैठे रहे। यह जगह पेड़ों के बीच में थी। साधु ने आग जलाते हुए कुछ पूजा की और कुछ मंत्र पढ़े और हमें भी ध्यान की मुद्रा में बैठ प्रकाश निकला और एक मोटे से पेड़ के तने पर जाकर चमकने लगा। वह प्रकाश ऐसा था जैसा कि किसी प्रोजेक्टर से कोई चलचित्र निकल रहा हो और सचमुच उस प्रकाश में चलचित्र जैसा कुछ चलने लगा। प्रकाश में उस युवा ने पूरी तरह से अपने पिछले जन्म को देखा। बीच बीच में वह युवा बहुत अधिक चंचल होता और कहता, हाँ हाँ, यह मैंने किया है। अंत में उस युवा ने उस संत के पैर छुए और कहा, प्रभु, अब मेरा इस दुनिया से लगाव भंग हो गया है। मैं अपनी अधूरी साधना पूरी करने के लिए तैयार हूँ। मुझे प्रेरित करें ताकि मैं अपना अधूरा कार्य संपन्न कर सकूँ।
तब उन साधु ने कहा, मेरे बच्चे, आज तुम आराम करो, कल सुबह अपने घर लौट जाओ और जब सही समय होगा मैं तुम्हें फिर से बुलाऊंगा। mr farrel लिखते हैं कि इसके बाद उन्हें नहीं पता कि उस लड़के को दोबारा कब बुलाया गया, क्या उस लड़के की साधना पूरी हुई और वह कौन सा व्यक्ति आगे जाकर बना। mr farrel लिखते हैं कि इसके बाद मैं भारतीय अध्यात्म और संस्कृति का और अधिक भक्त हो गया। आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।